नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों कल के अपने इस निबंध प्रैक्टिस बैच में हम लोगों ने डिस्कस किया था कबीरदास को, और कबीरदास के हम लोग निजी पृष्ठभूमि को समझे थे, साथ ही हम लोग उनकर एक तैयार भूमिका के बारे में डिस्कशन किए थे, और उसके साथ ही हम लोग यह भी डिस्कस किए थे कि कबीरदास के पूछे जाने की प्रासंगिकता कितनी है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के एग्जाम्स में। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं उनकी विचारधारा के जो सकारात्मक पक्ष हैं। अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि अगर वहां पर टॉपिक पूछा जाता है सामाजिक प्रासंगिकता के संदर्भ में या फिर कबीरदास की प्रासंगिकता के संदर्भ में, तो वहां पर आपको जो निजी पृष्ठभूमि वाले जो पॉइंट्स है, यानी जो ऊपर ये सब पॉइंट्स मैंने आपको बताए थे, विभिन्न दर्शनों का उन पर क्या प्रभाव पड़ा, ये सभी चीजें, तो ये वाले पॉइंट्स आपको वहां पर थोड़े कम कर देने हैं, उसको संक्षेप में वर्णन करना है, क्योंकि वहां पर आ, उनकी सामाजिक प्रासंगिकता के बारे में ज्यादा बात करनी है। तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं दरअसल उनकी सामाजिक प्रासंगिकता या उनके विचारों की प्रासंगिकता के बारे में कि किस प्रकार से, क्या एक कारण है कि हम लोग कबीरदास को आज के समय में डिस्कस कर रहे हैं। आमतौर पे आप देखते होंगे कोई व्यक्ति जब मर जाता है तो उसके चार पांच साल के बाद ही लोग उसे भुला देते हैं। बहुत ज्यादा तो उनके घर वाले थोड़ा कुछ समय तक पंद्रह बीस साल तक उनको याद रखते हैं, उसके बाद वो भी लोग भुला देते हैं। हम लोगों में से भी हो सकता है कि अपने दो तीन पूर्वजों के पहले का नाम ना पता हो कि उनका क्या नाम था, तो जब नाम नहीं पता तो काम क्या पता होगा। लेकिन कबीरदास एक ऐसी शख्सियत हैं जो कि आज भी उनको हम लोग पढ़ रहे हैं, उनके बारे में बात कर रहे हैं, उनको उनके न केवल उनके बारे में बात कर रहे हैं बल्कि उन पर एक पूरा धर्म चल रहा है। आप समझिए कि एक पूरी विचारधारा चल रही है, एक पूरा पंथ वैसे ही चल रहा है जिसको कबीर पंथी नाम दिया जाता है। कबीर पंथी से जुड़े हुए करोड़ों ऐसे लोग हैं भारत में। तो आप सोचिए कि उनकी विचारधारा कितनी ज्यादा प्रासंगिक रही होगी। तो आज हम लोग इसी बात को डिस्कस करने जा रहे हैं, विचारधारा थी क्या, तो उस पर हम लोग वन बाय वन डिस्कशन करेंगे। हमने आपको यहाँ पे कई सारे पॉइंट्स दे रखे हैं, आप अपनी सुविधा अनुसार उनमें से कुछ एक पॉइंट्स हटा भी सकते हैं। वैसे सुविधा अनुसार क्या आप लोगों को उतना याद भी नहीं रहेगा, आप सोचे कि सारा डिट्टो आपको याद हो जाए तो वह थोड़ा मुश्किल रहता है। तो आप लोग अपने देख लीजिएगा, हम ज्यादा देना हमारी मजबूरी है क्योंकि हम लोग आ, कोई टॉपिक अगर कवर कर रहे हैं तो हम चाहेंगे कि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा कंटेंट दिया जा सके। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं सकारात्मक पक्ष पर। तो उसमें देखिए सबसे पहला जो पॉइंट है वो है कि कबीरदास अंधेपन में नहीं आते थे, वो तर्क और अनुभव के आधार पर स्वीकार करते थे। वो ना किसी धर्माडंबर को मानने के फिराक में थे कि वो आस्था के चक्कर में वो किसी धर्म के मतलब जो नेगेटिव पक्ष है उनको भी वो लोग समझते चलें या उसको फॉलो करते चलें, ऐसा वो अंधानुकरण नहीं करते थे। क्या करते थे तो वो तर्क यानी लॉजिक्स पे हमेशा बात करते थे, और साथ ही अनुभव, अनुभव यानी जो चीजें उनकी अनुभूति में शामिल हो चुकी हैं, जो चीज को उन्होंने एक्सपीरियंस कर चुके हैं, उस पर वो बात करते थे। तो यानी एक कह सकते हैं आप विज्ञान की पद्धति जो होती है, विज्ञान क्या होता है, वो ट्रायल एंड एरर, हर चीज को ट्राई करके उसके बाद उस पर विचार करता है। तो वैसी एक यहां पे हम लोग देखते हैं कि कबीरदास भी जब वो कहते हैं तू कहता कागद की लेखी, मैं कहता आंखिन की देखी, यानी तुम कागज का लिखा हुआ बोलते हो और मैं बोलता हूं जो मैं देखता हूं, आंखों देखी बात मैं बोलता हूं। तो यानी वो अनुभव की प्रामाणिकता को सर्वोच्च रखते थे। आप समझिए कि वो कहते हैं तू कहता कागद की लेखी, मैं कहता आखिन की देखी, मैं कहता समझावन हारी, तू राख्यो उलझाई रे। तो मैं एकदम समझाने वाली बात करता हूं, तुम लोग फालतू का उलझा के रखे हो। तो ऐसी बातें वो करते हैं। यहां पर देखिए वो दूसरी वाली लाइन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग चूंकि अब कबीरदास का है तो वहां पर आपको ढेर सारे दोहे वो यहां पे हमारे Notes में आपको देखने को मिलेंगे। सारे आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है, आप जितने ज्यादा से ज्यादा हो जाएं उतने याद कर लीजिए, सारे याद कर लेंगे तो और भी अच्छी बात है, परंतु सारे आपको लिखना नहीं है। वो क्यों नहीं लिखना है हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। आ, आगे देखते हैं तो यहां पर आप इस एक लाइन से ही आगे बढ़ सकते हैं कि तू कहता कागज की लेखी, मैं कहता आखिन की देखी। आगे देखिए कि रेने डेकार्ट की संदेह पद्धति और न्यूटन हॉब्स की वैज्ञानिक चिंतन पद्धति। हॉब्स एक आ, आपके फिलोसोफर थे, न्यूटन आपको पता ही है साइंटिस्ट थे। इन लोगों की जो वैज्ञानिक चिंतन पद्धति यानी विज्ञान के आधार पर ये सारी चीजें सोचने समझने की कोशिश करते थे, उस प्रकार की इन्हीं की कबीरदास भी दरअसल उसी प्रकार के चिंतन पद्धति के समतुल्य थे। ये रेने डेकार्ट की संदेह पद्धति, संदेह पद्धति मतलब वो हर चीज पे संदेह करते थे कि ये जो है अगर चीज हो रही है तो ऐसे क्यों हो रही है, तो उसका फिर वो फाइंड आउट करते थे रीजन, ऐसा कोशिश करते थे रीजन फाइंड आउट करने की। तो इस प्रकार से ये सभी लोग एक वैज्ञानिक चिंतन पद्धति वाले थे, ऐसे ही कबीर भी थे। तो इस प्रकार से आप एक आ, मतलब एक तुलना कर देंगे तो थोड़ा सा और अच्छा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि रूढ़िवादी परंपराओं और आडंबरों का विरोध। ख पॉइंट है कि रूढ़िवादी परंपराओं और आडंबरों का विरोध, मतलब रूढ़ि मतलब जो समय से चलती चली आ रही है, परंपरा में दी हुई पर, चीजें हैं, उन सभी आडंबरों का उन्होंने विरोध किया। और किस प्रकार से किया तो देखिए व्यंग्यात्मक भाषा में, व्यंग्य के तौर पर, मतलब ऐसा भी नहीं कि किसी को डांट डपट के, बल्कि ऐसे बोलते थे कि सामने वाले तक उनकी बात भी चली जाए और वो उसको बहुत ज्यादा बुरी भी ना लगे। तो व्यंग्यात्मक भाषा में तर्कानुकूल खिलाफत करते थे। तर्कानुकूल का मतलब तर्कों के अनुकूल, तर्कों के हिसाब से लॉजिक्स पर बेस्ड वो खिलाफत करते थे या उसकी मुखालफत करते थे अच्छी चीजों की। तो ये आप देखेंगे अब कैसे किए, तो हिंदू धर्माडंबर पर, मतलब हिंदू धर्म के क्या क्या आडंबर थे, क्या क्या चीजें वो हो रही थी, उस पर भी वो चोट करते हैं। तो साथ ही मुस्लिम धर्म पे भी जो उनकी बनावटें थी, यानी जो वहां पर गलत चीजें होती थी, उन पर भी वो चोट करते थे। जैसे हिंदुओं के बारे में उन्होंने कहा, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, और ताते तो चाकी भली पीस खाए संसार। तो यानी कि पाहन पूजने से, यानी पत्थर को पूजने से अगर भगवान मिले तो मैं तो पहाड़ को ही पूजूं।
ऐसी वो बात करते थे। अब यहां पर भी देखिए सेकंड वाली लाइन उतनी ज्यादा आपको जरूरी नहीं है, आपका एक ही में ये काम चल जाएगा, क्योंकि हिंदू धर्माडंबर पर चोट जो है वो दरअसल पहली ही लाइन में की गई है, तो सेकंड लाइन में किया नहीं गया है। आप अगर याद हो तो लिख दीजिएगा, कोई बात नहीं उससे। उसके अलावा एक देखिए यहां पर और भी है कि मूड मुड़ाए हरि मिले और सबको ही ले मुड़ाए, बार बार के मूंडते भेड़ न बैकुंठ जाए। मतलब जैसे हिंदू धर्म मानता है कि कोई आ, सर टकला करा ले तो वैसे जो है वो दरअसल फर्जी मान्यता है, ऐसा इनका कहना है कि उससे जो है कुछ नहीं होता है, क्योंकि ऐसे तो भेड़ को देखिए तो वो कई बार उसका सिर मुड़ाया जाता है, यानी कई बार उससे जो ऊन निकाला जाता है, लेकिन फिर भी वो बैकुंठ नहीं जाती है। तो इस प्रकार से उन्होंने एक चोट करने की कोशिश की। इस्लाम धर्म पे जब वो बात करते हैं तो ऐसा नहीं कि केवल हिंदू धर्म पे ही, वो इस्लाम धर्म पे भी बात करते हैं और वहां के भी जो आडंबर है उनके खिलाफ वो मुखर आवाज में बोलते हैं कि कांकर पाथर जोड़ के मस्जिद लई बनाए, ताचड़ी मुल्ला बांग दे क्या बहरा हुआ खुदाए। कि मतलब कंकड़ पत्थर जोड़ के मस्जिद बना लिए हो और उस पर चढ़ के आ, मतलब आवाज दे रहे हो, अजान पढ़ रहे हो, तो क्या खुदा जो है बहरा हो गया है कि उतना मतलब वैसे पढ़ने की जरूरत है। आजकल देखिए लाउड स्पीकर में लोग लगा के और कीर्तन वगैरह ये सब करते हैं, तो उसी पर एक ये चोट की गई है। अब देखिए ये सभी मांगे कब उठ रही हैं? आज 21वीं शताब्दी में ये सब मांगे उठ रही हैं। कोई कहता है कि हाँ ये लाउड स्पीकर पर बैन होना चाहिए, कोई कहता है आवाज़ धीमी होनी चाहिए, ऐसे करके तमाम चीज़ें हैं। और उत्तर प्रदेश में आपने खास तौर पर देखा कि एक अभियान भी चला जिसमें इस प्रकार से धार्मिक स्थलों से ऐसे लाउड स्पीकर को हटाया गया था सामाजिक स्वीकृति के थ्रू। तो इस प्रकार से अभियान भी चला था और कोर्ट्स के भी इसी प्रकार से डिसीजन आए थे। अब ये बात सोचिए कि ये जो प्रगतिशील बात है ये आज से 600 साल पहले कोई पहले ही करके चला गया है। तो आप सोचिए कि उनकी विचारधारा क्या प्रासंगिक नहीं थी जो आज के समय भी हम लोग उसको प्रयोग कर रहे हैं। तो यह देखिए कितनी ज्यादा प्रासंगिक थी। आगे चलते हैं, सांप्रदायिकता पर उन्होंने चोट की। जो हमारा थर्ड पॉइंट है वो है सांप्रदायिकता पर चोट की। कैसे? तो हिंदू कहत है राम हमारा, मुसलमान रहमाना, आपस में दो लड़त मरत है मरम को नहीं जाना। तो मतलब कोई भी धर्म का मर्म नहीं जानता है, धर्म की जो असल बातें हैं वो कोई नहीं जानता है। आपस में दोनों लोग लड़ते रहते हैं, हिंदू कहते हैं राम हमारे हैं, मुसलमान रहमाना। तो ऐसे करके उन्होंने सांप्रदायिकता पर चोट की। अब क्या ये सांप्रदायिकता भारत के इस समय के समाज की सच्चाई नहीं है? आज के भी समय में जो आधुनिक समाज है उस समय में भी ऐसी काफी सारी चीजें हम लोग को, को देखने को मिलती हैं। तो प्रासंगिकता पर जब निबंध आएगा या फिर उनके सामाजिक विचारों की प्रासंगिकता या फिर कबीरदास आज कितने प्रासंगिक हैं, तो उस पर हम लोग ये सब पॉइंट्स लिखेंगे, क्योंकि ये हमारे समाज की इस समय की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं, सबसे बड़ी समस्याएं हैं।
आप देखिए अगला पॉइंट कि धन की लालसा पर उन्होंने प्रहार किया। धन की लालसा पर कैसे प्रहार किया? तो जब वो कहते हैं साईं उतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, कि मतलब भगवान हमें उतना ही दीजिए जिसमें हमारा कुटुंब मतलब कुटुंब परिवार समा जाए, मतलब हमारे परिवार का जीवन यापन हो जाए, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु न भूखा जाए। मतलब ये तो परोपकार में भी आप इसको डाल सकते हैं कि परोपकार की भावना कि मतलब मैं भी भूखा ना रहूं और मेरे दरवाजे पे यदि कोई आए तो वह भी भूखा ना रहे, मुझे इतना बस दे दीजिए। तो मतलब धन की बहुत ज्यादा लालसा जो आजकल के हमारे समाज में देखने को मिलती है कि जो भौतिकतावादी दुनिया में एक जो भौतिक चीजों के प्रति आकर्षण की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ गई है, सब लोग केवल धन लोलुपता में व्यस्त हैं। ऐसे में आप देखिए कि कबीरदास ऐसी बात करते हैं कि बस हमारा कुटुंब चल जाए, हमारा परिवार चल जाए, तो यानी वो धन की लालसा पर भी प्रहार करने की कोशिश करते हैं। तो आज के समय की ऐसी कोई समस्या नहीं है जिस पर कबीरदास दरअसल आज से 600 साल पहले बोल के ना गए हों। इसी प्रकार देखिए अहिंसा का विचार, अहिंसा का विचार आपको पता है गांधी जी ने दिया या फिर बौद्ध जैन दर्शनों में दिया गया और हिंदू धर्म में भी काफी हद तक ये शामिल है। परंतु यहाँ पे इसी प्रकार से इन्होंने जो कबीरदास ने जो व्यंग किया है, अब सोचिए वो व्यंग, वो उनका तर्क इतना वाजिब है, इस तरीके से उन्होंने व्यंग किया कि पढ़ के हंसी भी आती है और मतलब अपनी वो बात भी कह जाते हैं। कहते हैं कि बकरी पाती खात है ताकि काढ़ी खाल, और जे नर बकरी खात हैं तिनका कौन हवाल। मतलब बकरी जो है पत्ती खाती है तो उसकी खाल खींच ली जाती है, और जो लोग बकरी को खाते हैं उनका क्या हाल होगा। तो एक प्रकार से उन्होंने डराने की कोशिश की, अहिंसा के अपने विचार को इस दोहे के माध्यम से उन्होंने प्रेषित किया। आगे देखिए भाषा की विनम्रता पर जोर। तो भाषा की विनम्रता पर जोर देते हुए जब वो बोलते हैं कि ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा होए, मन का आपा खोए, औरन को शीतल करें आपो शीतल होए। मतलब ऐसी बानी मतलब वाणी, ऐसी वाणी बोलिए कि मन का आपा मतलब गुस्सा, मन का गुस्सा सारा शांत हो जाए, औरन को शीतल करे और लोगों को भी वो शीतल करे और आप भी शीतल होएं। जब आदमी बहुत गुस्से में बोलता है, चिल्ला चिल्ला बोलता है, तो फिर वो देखिए पूरा एकदम अपना वो खुद तो आक्रामक हो ही जाता है, बल्कि जिससे वो बोलता है वह भी आक्रामक हो जाता है। लेकिन आपकी वाणी में मधुरता होनी चाहिए, ऐसी वाणी होनी चाहिए। तो जो कहा जाता है कि विद्या ददाति विनियम, तो उसी प्रकार से कबीरदास भी कह रहे हैं कि मतलब आपकी भाषा के संयम पर, वाणी की विनम्रता पर आपका जोर होना चाहिए। तो ये आप एक पॉइंट डाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे इतने सारे जो है आपको देखने को मिल रहे होंगे, कई सारे दोहे हो गए, क्या आपको ये सारे लिखने हैं? तो यहां पर मैं आपसे एक बात क्लियर कर दूं कि कबीरदास दरअसल एक ऐसे टॉपिक हैं जिन पर हम लोग उनके दोहे हम लोग बचपन से सुनते आ रहे हैं, तमाम उस पर गाने भी बने हुए हैं और कबीरपंथी लोग जो है वो भी उसको आमतौर पर गाते फिरते हैं। तो बहुत काफी वो मतलब हम लोग की आ, सुनी हुई बातें हैं, उसको पढ़ा तो हम लोगों ने बाद में है थोड़ा बहुत, मगर सुना उसको पहले ही है। तो कबीरदास के दोहे ऐसी चीजें हैं कि वो अपनी दोहों के माध्यम से ही वो अपनी बातें कहते हैं।
अब अगर हम लोग उन पे निबंध लिख रहे हैं तो उनमें उनके दोहों का लिखा जाना बहुत ज्यादा आवश्यक है, लेकिन उन जरूरी नहीं है कि आप हर बात में दोहा डाल दें, क्योंकि अगर आप अपने निबंध के बीच में बार-बार दोहा या कोई कविता या कुछ भी ऐसा डालते रहेंगे तो उससे भी कहीं ना कहीं निबंध का जो प्रवाह है वो भंग होता है। तो इसलिए कोशिश करें कि एक पेज पर मैक्सिमम दो, और अगर जैसे कबीरदास जैसे कोई कवि हैं तो उनके आप मैक्सिमम तीन कर सकते हैं। तो एक पेज पर दो या तीन से ज्यादा कविता या विचार या तथ्य ऐसा कुछ भी ना रखें वहां पर। मतलब जो भी चीज अलग से लिखी जाती है वो देखने में अच्छी लगती है, परंतु आप उसको बहुत ज्यादा कर देंगे तो फिर वो नहीं, उससे एग्जामिनर के मन में ये बात एक प्रमाण उसको मिलता है कि इनके पास दरअसल केवल कविताओं का ही संग्रह है, केवल यही सब फर्जी बातों का ही संग्रह है, इनके पास तथ्य कुछ नहीं है खास, उनके पास कोई आपके पास पॉइंट नहीं है। तो इसलिए आप यह भी ध्यान रखें कि आपको अनुपात अच्छा रखना है। एक पेज पर दो, मैक्सिमम दो ही का ट्राई कीजिए, लेकिन अगर कबीरदास जैसे उसमें तीन भी हो जाता है तो भी चल जाएगा। तो इस प्रकार से आप दोहे लिखिए। कुछ एक में आप दोहा ना लिख के, जैसे मान लीजिए कि ऐसी वाणी बोलिए मन का आपक हो, ये आपको याद भी आ रहा है, पर अगर आपके ज्यादा हो गए हैं उस पेज पे तो आप इसको ना लिखिए, आप बस सीधे सीधे इसको एक्सप्लेनेशन आप हिंदी में अपना कर दीजिए नॉर्मल, कि कबीरदास जी कहते हैं कि हमें ऐसी वाणी बोलनी चाहिए जिससे कि हमारा अपना भी मन शीतल हो, सुनने वाले को भी शीतलता प्रदान करे, इस प्रकार से आप लिख दीजिए। तो ऐसे क्या है कि वो एग्जामिनर यह भी समझ जाएगा कि आपको ये दोहा पूरा पता है, और साथ ही आपने उसका एक ओवरलोडिंग भी नहीं की। ऐसा भी नहीं लगेगा कि आपने जो है मतलब एकदम कॉपी पे जाके और दोहों को उल्टी कर दी हो, तो वो भी आपको नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो है कि कभी किसी का बुरा ना सोचो, इस प्रकार से एक कबीरदास की सीख है कि जो तोको कांटा बोए ताहि बो तू फूल, यानी जो आपके लिए कांटा बोए उसके लिए भी आप फूल बो। तो इस प्रकार जैसे आगे चल के गांधी जी भी यही बात कहते हैं कि अगर कोई एक गाल पे थप्पड़ मारे तो आप दूसरा गाल आगे कर दीजिए, क्योंकि उससे उसका हृदय परिवर्तन हो जाएगा। तो इस पर कई सारे मीम्स भी बनते हैं, जोक्स भी बनते हैं, उस पर बात नहीं करते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो आत्म आलोचना का हौसला, कबीरदास में दरअसल एक ये बहुत बड़ी चीज थी कि आत्म आलोचना यानी अपनी आलोचना करने का हौसला था। और विश्वास मानिए ये एक ऐसी क्वालिटी है जो जिस दिन हम सभी लोगों के अंदर आ जाएगी, आत्म आलोचना यानी अपनी आलोचना करने का अगर हौसला हम लोगों के अंदर आ जाएगा तो हम लोग पहले से और बेहतर होते चले जाएंगे। लेकिन क्या होता है कि कोई भी अपना जो है अपनी कमियों को हर कोई नजरअंदाज करता है। एक कहावत है कि हर कोई अपने मामले में सबसे अच्छा वकील होता है और दूसरों के मामले में सबसे अच्छा जज होता है। मतलब वो दूसरों की सारी कमियां अच्छाइयां तो मानता रहता है, लेकिन अपनी कमियों के लिए वकालत करने लगता है कि नहीं हमें ये कमियां नहीं है। दरअसल होना उल्टा चाहिए, आप खुद को जज करें आप खुद को जज करें और दूसरे की अगर कोई कमियां हो तो उसकी आप वकालत करें कि नहीं, उसने अगर ये गलती की है तो उसके पीछे कुछ कारण रहा होगा। आप उस चीज को सोचते हुए उन सभी चीजों को नजरअंदाज करें। जो तो को काटा बुए ताही बहुत फूल। तो कबीरदास को केवल इसलिए ना पढ़िए कि आपके निबंध का विषय है, बल्कि कबीरदास को हमारे इस साथ साथ ये जो आप चीजें पढ़ रहे हैं उसके साथ साथ उनको जीते चलिए कि कैसे कोई बंदा आज से इतने साल पहले ऐसी बातें, इतनी प्रगतिशील बातें कर गया कि आज भी वो हम लोगों के लिए एक सीख का विषय है। तो चलिए, आत्मालोचना का हौसला, कबीरदास जो आत्मालोचना करते थे उसमें वो कहते हैं, बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया कोय, और जो दिल खोजा आप ना मुझसे बुरा न कोय। जब मैं बुरा देखने जाता हूं तो कोई नहीं मिलता है, जब अपना दिल देखता हूं तो मुझसे बुरा तो कोई है ही नहीं। तो इस प्रकार से वो जो है आत्मालोचना का हौसला वो लोगों के अंदर भरते हैं। और आगे बढ़ते हैं तो शास्त्रों का विरोध, शास्त्रों का विरोध दरअसल कबीर इसलिए कहते हैं, करते हैं। अब यहां पे ये कारण लिखा हुआ है कि कारण क्या है, तो एक तो ये बात है कि शास्त्र जो है वो लकीर का फकीर बनाते हैं। लकीर का फकीर का मतलब कि वो जो है लकीर का फकीर मतलब कोई लकीर खिंची हुई है उसी के ऊपर चलना है बस। तो मतलब नियमों को जो बहुत ज्यादा पालन करता हो, शास्त्र वास्तव में आपको कुछ एक नियम प्रतिपादित कर देते हैं कि ये चीज ऐसे ही होनी चाहिए, और लोग फिर उसी हिसाब से आस्था के आवेश में आकर के वो कोई अपना तर्क नहीं लगाते, अपना कोई दिमाग नहीं लगाते और बस उसी चीज को वैसे ही मानते चलते हैं। तो शास्त्र वास्तव में लकीर का फकीर बनाते हैं, यानी नियमों से आबद्ध कर देते हैं किसी भी व्यक्ति को। और शास्त्रों से ही शोषण की राह निकलती है, यानी शास्त्र ही ऐसे हैं जो कि शोषण के लिए उत्तरदायी हैं, ऐसा वो मानते हैं, क्योंकि शास्त्र में कई एक निगेटिव बातें हैं जिसको लोग फॉलो करते हैं, लकीर का फकीर बने रहते हैं, तो वो उससे ऊपर नहीं उठ पाते हैं। ठीक है, तो ये चीज है। लेकिन इसी को उन्होंने कहा भी है कबीरदास ने कि पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ पंडित भया न कोय। तो इसका तात्पर्य यहाँ पे यही है कि शास्त्रों का वो बहुत विरोध करते हैं। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं तो सामाजिक असमानताओं का विरोध। तो सामाजिक असमानताओं का विरोध भी कपिल कबीरदास करते हैं कि जात पात की व्यवस्था देखिए उस समय भी विद्यमान थी, आज तक विद्यमान है, क्योंकि उस पर उतनी ज्यादा सामाजिक प्रसंग प्रगतिशीलता हमारे समाज ने अपनाई नहीं, यानी इस चीज को अस्वीकृति कभी समाज ने दी ही नहीं। तो जात पात की ये प्रथा, जब कबीरदास कहते हैं जाति पात पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि का होई, जो भी भगवान का भजन करेगा वो भगवान का है। जात पात से थोड़ी ना होता है कि किसी एक ही जात का अधिकार है इस पर। इसी प्रकार से आप देखिए कि जब वो व्यंग सोचिए उनका कितना जबरदस्त है कि कहते हैं जो तू बाभन बमनी का जाया, आन बाट है क्यों नहीं आया। मतलब अगर तुम ब्राह्मण ब्राह्मणी के ही पुत्र हो, जाया मतलब पुत्र और बाभन बमनी मतलब ब्राह्मण ब्राह्मणी, तो अगर तुम ब्राह्मण ब्राह्मणी के ही पुत्र हो तो आन बाट, आन बाट मतलब आन का मतलब दूसरे, बाट मतलब रास्ते, आन बाट हुआ क्यों नहीं आया, तो किसी दूसरे रास्ते से क्यों नहीं आए हो, आए तो तुम भी उसी रास्ते से हो जिस रास्ते से शूद्र आए हैं। तो इसलिए इस तरह का सोचिए वो एक कठोर व्यंग वो करते हैं जो कि सुनने वाला तिलमिला जाता है, पर वो कुछ कह नहीं पाता है। तो इस प्रकार के उनके तर्क रहते थे जो वास्तव में जिनको खारिज करना आज के समय में भी मुश्किल है। तो आगे बढ़ते हैं, समाज के प्रति गहन संवेदनशीलता। समाज के प्रति वो इतने ज्यादा संवेदनशील थे कि वो कहते हैं सुखिया सब समाज है, सुखिया सब संसार है, खावे और सोवे, मतलब सारा संसार जो है खाता है सोता है मस्त एकदम, लेकिन दुखिया दास कबीर है, दुखिया दास कबीर, कबीर दुखिया है जो कि जागे और रोवे, जो जागता है और रोता है। कबीर ना केवल जागते हैं समाज के लिए बल्कि वो समाज को जगाने का भी काम करते हैं। जैसे गोपाल दास नीरज ने कहा था कि जागते रहिए जमाने को जगा जगाते रहिए, जागते रहिए जमाने को जगाते रहिए, मेरी आवाज से आवाज मिलाते रहिए। और नींद आती है तो तकदीर भी सो जाती है, अब कोई सो ना सके गीत वो गाते रहिए। तो ये नीरज की ये एक बुक है, नीरज की पाती करके, उसी में इसका वर्णन है। चलिए उसको आपको लिखना नहीं है। आगे देखते हैं कि समाज के प्रति गहन संवेदनशीलता तो थी, लेकिन एक जो इन्होंने महत्वपूर्ण कार्य किया वो ये था कि सतगुरु को उच्च दर्जा दिलाया। हालांकि भारत में गुरु शिष्य परंपरा जो है वो बहुत पहले से विद्यमान रही है, गुरुओं का आदर करना हम सभी के संस्कृति का हिस्सा रहा है, परंतु कबीरदास ने वास्तव में एक गुरु को अंग करके उन्होंने लिखा, मतलब उनके संकलन है उनकी वाणी का, और उसमें उन्होंने कई सारे दोहे उन्होंने जो है गुरुओं को समर्पित किए, जिसमें एक प्रतिनिधि दोहा अगर कहा जाए तो गुरु गोविंद दोऊ खड़े कांके लागू पाए, बहुत हम लोग बचपन से पढ़ के आ रहे हैं। बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो बताए कि मतलब गुरु गोविंद में कौन बड़ा है, गुरु में और भगवान में, तो वो वास्तव में गुरु बड़ा है जिसों जिसने भगवान से मिलने का रास्ता बताया। अब देखिए कि कबीरदास में इतनी सारी अच्छाइयां थे तो कुछ ना कुछ कमियां भी रही होंगी। अब हम लोग बात करते हैं उन कमियों पे, तो उनके विचारधारा में क्या-क्या कमियां थी। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि नारी को माया समझकर उन्होंने त्याज्य माना। त्याज्य मतलब त्यागने योग्य। अब आपको अगर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द या इस टाइप से आए तो आप याद रखिएगा, त्याज्य मतलब त्यागने योग्य। तो नारी को माया समझकर उन्होंने दरअसल नारी को कहा कि नारी एक उलझाने वाली चीज है जो आपको आपके पथ से दिग्भ्रमित कर देती है, जबकि ये वास्तव में आज के संदर्भ में देखें तो सही नहीं है। आप देखिए कि आ, कहा जाता है कि किसी व्यक्ति की सफलता के पीछे एक स्त्री का हाथ होता है। तो वो आप मतलब कोई अगर आपका हमसफर है वो आपकी सफलता में और वृद्धि करेगा। आप सोचिए, हमारा देश जो कि हमारा देश एक पुरुष प्रधान समाज है, जहां पर ज्यादातर मर्द ही लोग जो है वो बाहर काम करने जाते हैं, लेकिन अगर ऐसे में हमारे देश की जो स्त्रियां जो कि घरों में काम कर रही हैं वो वास्तव में घर में घरेलू कार्य जो है वो मर्दों से ज्यादा करती हैं, परंतु अगर उसी कार्य का मोनेटाइजेशन हो जाए, जितनी वो मेहनत घर में करती हैं अगर उसी के उनको पैसे मिलने लगे ना, तो ये पांच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का जो सपना पाले हम लोग, ये तो कब का अचीव हो चुका होता। तो भारत में महिलाओं की श्रम में भागीदारी बहुत कम है, इसको बढ़ाने की बहुत आवश्यकता है। और ये कम क्यों है? क्योंकि हमारा समाज पुरुष प्रधान है, हमने निकलने के उतने ज्यादा अवसर नहीं दिए। तो आप समझिए कि माया, नारी को माया समझकर त्याज मानना मतलब नारी को हम लोग अलग अलग नहीं चलने की चीज है, पुरुष और स्त्री अलग अलग चलने की चीज नहीं है, साथ में चलने की चीज है। परंतु उस समय में उनका ये मानना था, और जो कि उस समाज के लिहाज से आप समझ सकते हैं कि कोई भी समाज जो है वो धीरे धीरे, बहुत धीरे धीरे वो प्रगतिशीलता की ओर बढ़ता है। मध्यकालीन युग जो है एक सामाजिक अपकर्ष का काल था, जहां पे कई सारी समस्याएं विद्यमान थी। नारी को भोग विलास की दृष्टि से देखा जाता था, सांप्रदायिकता की स्थिति विद्यमान थी, कई सारी समस्याएं थी। तो उसमें आप समझिए कि इन पर दरअसल नाथ परंपरा का प्रभाव था। ये निर्गुण यहाँ पे जो लिखा है, ये निर्गुण आप लोग इसको हटा दीजिएगा, निर्गुण गलत लिखा है, ये दरअसल नाथ परंपरा है। तो नाथ परंपरा का प्रभाव पड़ा था नारी, उसके कारण ही ये समझते हैं, क्योंकि नाथ परंपरा में इसको बोला है। कबीरदास ने नारियों के लिए क्या कहा था कि नारी की झाई पड़त अंधा होत भुजंग, और कबीरा तिनकी कौन गति जे नित नारी के संग। यानी नारी की परछाई पड़ते हुए भी सांप जो है वो अंधा हो जाता है। तो सोचिए कि उनकी क्या गति होगी, उनकी क्या स्थिति होगी जो रोज नारी के साथ में रहते हैं। तो इस प्रकार से उन्होंने बात की थी जो वास्तव में उनकी विचारधारा की एक कमियां को दर्शाता है। इसी प्रकार से उन्होंने नारी को माया समझकर ही अगला वाला स्टेटमेंट जैसे ये है कि माया महाठगिनी हम जानी, यानी जो माया महाठगिनी, ठग होता है और ये महाठग है, तो ना माया महाठगनी हम जानी, त्रिगुण फांस लिए कर डोले बोले मधुरी बानी। तो मतलब मधुर वाणी से वो त्रिगुण फांस, त्रिगुण दरअसल ये त्रिगुणात्मकता उन्होंने माना है, जो सत्व रजस तमस गुण होते हैं, तो उन पर बेस्ड ये इन्होंने माना है, ये सांख्य दर्शन से कॉन्सेप्ट लिया है। तो उस चीज को देखिए इन्होंने कहा है कि माया महाठगनी हम जानी। तो इस प्रकार से एक कमी इनकी ये हो जाती है। दूसरी एक महत्वपूर्ण कमी ये हो जाती है कि ये इहलोक को झूठा बताते हैं। मतलब ये कहते हैं कि ये शंकराचार्य का, दरअसल ये जिस प्रकार शंकराचार्य कहते हैं कि ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, कि मतलब जगत तो मिथ्या है ये जो हम लोग जिसमें रह रहे हैं, इसी प्रकार से ये भी कहते हैं कि लोक तो झूठा है, रहना नहीं देश बिराना है, यह संसार कागज की पुड़िया बूंद पड़े घुल जाना है। तो इस प्रकार से ये कहते हैं। लेकिन वास्तव में देखिए आप लोग, समाज में हम लोगों को जीना है। आज का समाज ऐसा नहीं सोचता है कि ये जो है यह लोग झूठा झूठा है। आज वास्तव में सब लोग ये जानते हैं कि हमें इसी अपने इस जन्म में हमें बहुत कुछ करना है, आगे बढ़ना है। तो इस प्रकार से आप सोचिए कि झूठा समझना ये आज के हिसाब से उतना प्रासंगिक नहीं है। तो सारी चीजें, सारी बातें किसी व्यक्ति की प्रासंगिक हों, ये थोड़ा सा आ, मतलब कम ही संभावना है, परंतु कबीरदास की ज्यादा से ज्यादा बातें प्रासंगिक थीं। ये दरअसल शंकराचार्य का प्रभाव था। और किसी भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति देखिए, अपने समाज, अपनी परिस्थितियों, अपने दर्शन जो उस पर प्रभाव पड़ता है, उन सभी का ही एक प्रत्युत्पाद होता है। ऐसा करके आपको एक स्टेटमेंट देना है और साथ ही ये बता देना है कि यह जो भी उन्होंने कुछ एक नकारात्मक विचार आए भी तो वो दरअसल उनके समाज की उपज हैं। और वो मतलब आज के समाज में यदि कबीर होते तो शायद वो आज ये सब तो ना ही बोल रहे होते, बल्कि आज से आने वाले छह सात सौ सालों आगे की भी बात वो कर रहे होते। तो चलिए ये हो गए सब पॉइंट्स, पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट्स हम लोग ने डिस्कस कर लिए। अब लास्ट में हम लोग निष्कर्ष डिस्कस कर लेते हैं कि निष्कर्ष में हम लोग क्या लिखेंगे। तो सबसे पहले पॉइंट तो ये लिख दीजिएगा उसमें कि कबीर जो है वो समतामूलक और वैज्ञानिक समाज के लिए रोल मॉडल हैं। वो दरअसल सामाजिक असमानताओं के खिलाफ बोलते हैं। इसी प्रकार से वो अवैज्ञानिकता के खिलाफ बोलते हैं, यानी आस्था पर चोट करते हुए वो तर्क और अनुभव को स्वीकार करते हैं, आंखों देखी पर बात करते हैं। तो ऐसे समाज के लिए रोल मॉडल हैं, मतलब प्रतिनिधि हैं उसके। उसके साथ देखिए कि कवि होने के साथ साथ ये संत भी हैं, उपदेशक भी हैं, समाज सुधारक भी हैं। ये दरअसल एक मामूली लाइन नहीं है। ये आपको जो निष्कर्ष में या भूमिका में मैंने जो जिस प्रकार की लिखी है वो दरअसल आप लोगों को एक सामान्य भूमिका लगेगी, परंतु जो हिंदी साहित्य का विद्यार्थी अगर कोई मेरी बातें सुन रहा होगा तो वो इस चीज को समझ रहा होगा कि ये बातें ऐसी हैं जो कि वास्तव में बड़े-बड़े आलोचकों ने कबीरदास के बारे में कही हैं। अब जैसे कबीर कवि होने के साथ साथ संत, उपदेशक और समाज सुधारक की भी भूमिका निभाई, ये वास्तव में ऐसी बात है जिस पर विभिन्न आलोचकों में, हिंदी साहित्य इतिहास लिखने वाले विभिन्न आलोचकों में इस पर पर्याप्त मतभेद की स्थिति रही है कि कवि वास्त-, कबीर वास्तव में मूल रूप से उनका जो स्वधर्म था वो कौन सा था, वो मूल रूप से कवि थे या संत थे या उपदेशक थे, तो ऐसे करके तो उसका एक निष्कर्ष आप लोगों ने एक लाइन में लिख दिया। आगे चल के देखेंगे तो यह है कि संविधान पर इनकी छाप होने से प्रासंगिकता स्वयं सिद्ध। प्रासंगिकता की बात हो रही है तो आप निष्कर्ष में ये वाला पॉइंट अगर डाल देंगे कि भाई इनकी प्रासंगिकता आप इसी समझ लीजिए कि भारतीय संविधान यानी देश की सर्वोच्च विधि, सर्वोच्च कानून जो है उस पर कबीरदास की झलक दिखती है। अंबेडकर, बाबा राव अंबेडकर जो कि वास्तव में संविधान को लिखने में जिन्होंने सबसे बड़ी भूमिका निभाई, उन पर इनकी झलक दिखती है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि यहां पर कबीरदास की प्रासंगिकता स्वयं सिद्ध हो रही है। एक तैयार निष्कर्ष किस प्रकार का हो सकता है उसका भी आपके सामने ये एग्जाम्पल है, आप चाहे तो इसको याद भी कर सकते हैं और नहीं तो आप इसको आदर्श रूप में समझ सकते हैं कि किस प्रकार का होना चाहिए और उस प्रकार से आप अपना भी कुछ तैयार कर सकते हैं। तो देखिए उपर्युक्त तथ्यों के विवेचन से जब आपने ये बात लिखी तो मतलब आपने ये कनेक्ट कर दिया इसको पिछले वाले पैरा से, तो यहां पे इसी को बोलते हैं प्रवाह क्रिएट कर देना। तो आपके निबंध में प्रवाह अपने आप आ जाएगा। तो उपर्युक्त तथ्यों के विवेचन से यह स्पष्ट है कि कबीरदास का प्रेरणास्पद व्यक्तित्व और प्रभावशाली कृतित्व कालातीत है। अब इसको अंडरलाइन कर दीजिएगा कि कबीरदास का प्रेरणास्पद व्यक्तित्व और प्रभावशाली कृतित्व कालातीत है। हालांकि भूमिका और निष्कर्ष में अंडरलाइनिंग से बचना चाहिए क्योंकि वो जनरली लोग पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी कोई बहुत अगर यदि अपीलिंग बात है तो उसमें आप लोग ऐसा कोट कर सकते हैं। तो कबीरदास का प्रेरणास्पद व्यक्तित्व मतलब जो प्रेरणा देता है ऐसा व्यक्तित्व, और प्रभावशाली कृतित्व, कृतित्व बोलते हैं कि कृतियों को, मतलब जो उनका लेखन कार्य है, हालांकि उन्होंने खुद नहीं कुछ लिखा है, परंतु जो भी उनके हिस्से में दोहे आए हैं, जो उन लोगों ने सुन के उनके या सुन के और उसको लिपिबद्ध किया, तो वो सभी उन्हीं के दोहे माने जाते हैं। तो उनका जो कृतित्व है वो कालातीत है, यानी काल से परे है। मतलब प्रासंगिकता वाला निबंध यदि पूछा जाए तो उसमें आप ये बता दे रहे हैं कि वो काल से परे है, वो आज तक उसका प्रासंगिकता विद्यमान है, यही बात आप कर रहे हैं। आगे देखिए, छह शताब्दियों के बाद भी उनकी वाणी में इतना तेज है, आ, वाणी और विचार कर लीजिएगा, इसमें आप लोग ये भी डाल देंगे कि छह शताब्दियों के बाद भी उनकी वाणी और विचारों में इतना तेज है कि आज भी वह सामाजिक विसंगतियों को आईना दिखाने का मादा रखती हैं। मादा मतलब ताकत रखती हैं। तो ये आप एक लाइन लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए, सामाजिक अपकर्ष के चरम काल में जन्मे व्यक्ति से इस हद तक विचारों की प्रगतिशीलता का अनुभव कर पाना वास्तव में एक दुर्लभ संयोग है। इसीलिए कबीरदास आज एक व्यक्ति नहीं बल्कि एक पंथ हैं, एक विचारधारा है जिनके अनुयायियों की संख्या करोड़ों में है। कबीर के व्यक्तित्व का अपने युग पर इतना जबरदस्त अधिकार है कि उनके लिए यह कहना एकदम सटीक होगा कि कुछ लोग थे जो वक्त के सांचे में ढल गए और कुछ लोग थे जो वक्त के सांचे बदल गए। अब आप ये समझिए कि भूमिका और निष्कर्ष किसी भी निबंध का सर्वाधिक महत्वपूर्ण हिस्सा होती है। भूमिका मैंने आपको जो दी थी वह भी अपने आप में अच्छी थी और आप लोग कोशिश कीजिए कि आप उससे भी अच्छे लिखने की कोशिश करें जो अभी आप प्रैक्टिस करेंगे तो उसमें आप लोगों को यह टॉपिक दिया जाएगा। उसके साथ ही देखिए कि निष्कर्ष में भी आप इस तरीके के निष्कर्ष ऐसा लिखेंगे और इससे अच्छा निष्कर्ष लिखेंगे तो आपको उसके तुरंत बाद ही नंबर मिलना होता है, इसलिए निष्कर्ष की भी भूमिका बहुत अच्छी होनी चाहिए, निष्कर्ष भी अच्छा होना चाहिए। तो ये था हमारा कबीरदास पर निबंध। इसके सभी आवश्यक पॉइंट्स हम लोगों ने डिस्कस किए, भूमिका निष्कर्ष को डिस्कस किया और तमाम सारे उनके दोहों को भी हम लोगों ने समझा, जो कि मेरी उम्मीद है मुझे कि वास्तव में आपको न केवल कबीरदास पे यदि डायरेक्ट निबंध पूछ लिया जाता है, हालांकि उसकी संभावना कम है, पर यदि पूछ लिया जाता है तो उसमें भी आप लोग उसको कोट सक-, कर सकते हैं। नहीं तो जब भी आप साहित्य और समाज पर निबंध पूछा जाएगा तो कबीरदास से कम से कम 3 से 4 आपको पॉइंट मिल जाएंगे जो आप डायरेक्ट वहां पे कोट कर सकते हैं। उसी प्रकार से इनकी कई सारे जो आप दोहे याद करेंगे इसको आप वहां पे कोट कर सकते हैं। आप इनकी बातों को अपने इंटरव्यू में कोट कर सकते हैं, एथिक्स में कोट कर सकते हैं, ऐसे कई सारे पेपर्स में आप अलग-अलग कोट कर सकते हैं। जो हिंदी साहित्य के विद्यार्थी हैं उनको तो कबीरदास का पूरा चैप्टर ही पढ़ना होता है। तो ऐसे करके आप समझ लीजिए कि सारी चीजें, अ, मतलब हमारी ओर से एंड हुई। अब इस पर प्रैक्टिस कराई जाएगी आपको व्हाट्सएप ग्रुप में। चलिए, अ, आज के वीडियो को यहीं एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।